आप सबका स्वागत है टेक्नोलॉजी की जियो ट्रू 5G network पे एक बिग अपडेट, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग कंटिन्यू कमेंट कर रहे हैं कि सर मुझे Jio Welcome Offer क्यों नहीं मिल रहा। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो तब आप न्यू जियो की सिम खरीदते हैं तो अभी आपको Jio Welcome Offer तुरंत यूज़ करने के लिए नहीं मिलता, और तुरंत किस तरीके से मिलेगा और ये क्यों परेशानी आ रही है वही हम बात करेंगे इस वीडियो में। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। यहाँ पे बात करी जाए तो इंडिया में अभी जियो ने अपनी directly Jio true 5G service launch नहीं की है, जहाँ पे आपको directly Jio welcome offer use करने के लिए मिले या आपको डायरेक्टली 5G use करने के लिए मिले। आपको जो मिलता है वो base on Jio welcome offer मिलता है। और अभी जो आप कंडीशन देखते हैं वो बात करें तो क्योंकि जियो ट्रू 5G network जो वर्क कर रहा है वो प्रॉपर तरीके से जियो ट्रू 4G network पे वर्क कर रहा है, या आपको Jio Welcome Offer पे जियो ट्रू 5G network का अनलिमिटेड डेटा 1 जीबीपीएस तक की स्पीड यूज़ करने के लिए मिलती है। और अभी जो आपको दो कंडीशन देखने के लिए मिलती है, दूसरी कंडीशन न्यूली है, लेकिन एक कंडीशन जो है वो पुरानी सभी को फेस हो रही थी। तो अभी जो आपको पहली कंडीशन देखने के लिए मिलती है, आप जैसे ही नया सिम कार्ड खरीदते हैं तो आपके मोबाइल में तुरंत 5G network तो आ जाते हैं यूज़ करने के लिए कि हाँ चलो 5G network आ गया, मैं 5G unlimited data use करूँ, तो वहाँ पे आपको Jio Welcome Offer नहीं मिलता। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक तो सबसे पहले दो सौ उनतालीस रुपये से ऊपर का रिचार्ज करना है, क्योंकि आप वो यूज़र नहीं हो जो तुरंत ही, मतलब जिस सिटी में नया लॉन्च होता है आप कंटिन्यू 4G SIM use कर रहे हैं, तो आपको मैंडेटरी तौर पे, मतलब किसी भी रिचार्ज पे आपने सौ रुपये का करवा रखा है, जितने का भी करवा रखा है, डजेंट मैटर कि एक सौ दो सौ उनतालीस रुपये का रिचार्ज करवाया है नहीं करवाया, वो कंटिन्यू यूज़र हैं। जो 4G है उन्होंने 5G mobile ले लिया, जैसे ही लॉन्च होता है नेटवर्क उन्हें तुरंत मिल जाता है। तो आप वो यूज़र नहीं हो क्योंकि आपने नई सिम ली है, तो आपको मिनिमम दो सौ उनतालीस रुपये का रिचार्ज करवाना है। उसके एक हफ्ते के बाद अराउंड, मतलब ये मैक्सिमम दिन है, तो उसके अंदर आपको Jio Welcome Offer use करने के लिए मिल जाता है। ये वन कंडीशन जो है, जैसी आपने नई सिम खरीदी तुरंत 5G network मिल रहे हैं तब। लेकिन बहुत ज़्यादा यूज़र इस तरीके की प्रॉब्लम फेस करते हैं कि मैंने तुरंत ही जियो की सिम खरीदी या मैंने जियो की सिम एयरटेल से पोर्ट करवाई या वीआई से पोर्ट करवाई, किसी भी कंपनी से आपने पोर्ट करवा के जियो की सिम करवाई है, वहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत आती है जैसे ही आप सिम डालते हैं वहाँ पर 4G network आ रहे हैं, लेकिन मेरे दूसरे मोबाइल में तो 5G आ रहे हैं और उसमें Jio Welcome Offer भी चल रहा है, वन जी बी पी एस तक की स्पीड, अनलिमिटेड डेटा भी मिल रहा है, तो ये क्या प्रॉब्लम है? क्योंकि जियो की सबसे बड़ी प्रॉब्लम नेटवर्क शिफ्टिंग है। क्योंकि अभी मैंने आपको बताया क्योंकि जियो जो अपनी 5G service देता है वो जियो ट्रू 4G network पे आपको 5G service मिलती है या Jio Welcome Offer पे सर्विस मिलती है, तो डायरेक्टली कोई सर्विस नहीं है। और ऊपर से ये जो सिस्टम है वो पूरी तरीके से स्टैंड अलोंग पे वर्क करता है। That means ये है कि 4G infrastructure बिल्कुल अलग है, 5G infrastructure अलग है। तो आपका 4G जो मतलब बात की जाए नेटवर्क है उसे शिफ्टिंग करने में एक से दो हफ्ते लग जाते हैं। उसके बाद आपको जियो ट्रू 5G नेटवर्क मिलते हैं फर्स्टली। उसके बाद आपको वन वीक के अंदर या तुरंत ही ये काम जो होता है, दो हफ्ते बहुत लंबा टाइम होता है, तो आपको तुरंत ही Jio Welcome Offer मिल जाता है और आप कंटिन्यू यूज़ कर पाते हैं जियो ट्रू 5G सर्विस। क्योंकि एज़ पर हम बात करें वेलकम ऑफ़र या हम बात करें जियो ट्रू 5G नेटवर्क पे ही आप अभी वर्केबल है, तो इसलिए जियो ने अभी कोई भी रिचार्ज या डायरेक्टली कोई भी 5G सिम लॉन्च नहीं की है जिससे कि आप डायरेक्टली अपने मोबाइल में डालें और 5G सर्विस का आनंद ले सके। क्योंकि आनंद लेने के लिए आपको या तो जियो ट्रू 4G नेटवर्क पे वर्क करना पड़ेगा, 5G आपको अपग्रेडेबल मिलता है शिफ्टिंग के बाद, या आपको Jio Welcome Offer का सहारा लेना पड़ेगा। बट फाइनली ट्राई की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट जल्दी आने वाली है, जिससे कि अब यूज़र्स की जो परेशानी है वो ख़त्म होगी या बढ़ेगी वो आपको आने वाली रहेगी वीडियो में अपडेट आपको लगातार मिलती रहेगी। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।